गाइस अब टाइम आ गया है चैप्टर नाइन को करने का, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं access modifiers और कंस्ट्रक्टर्स को। क्या होते हैं access modifiers और कंस्ट्रक्टर क्या होता है, इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, सबसे पहले access modifiers के बारे में आपको बताऊँगा, लेकिन उससे भी पहले ज़रा ये देख लेते हैं कि कौन सा नंबर है यहाँ पर, वीडियो नंबर कौन सा है। वीडियो नंबर 40 है ये हमारा। तो यहाँ पर जल्दी से एक वीडियो नंबर 40 के लिए फाइल बना लेते हैं, C W H underscore forty, और यहाँ पर मैं अंडरस्कोर लगा के कुछ लिखूंगा चैप्टर नाइन डॉट Java. मैं यहाँ पर मेन मेथड एक ऐड करूँगा। मेन मेथड ऐड करने के बाद आपको access modifiers के बारे में बताता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर एक क्लास बनाऊंगा, ठीक है, जल्दी से, और इसका नाम मैं रखूँगा माई एम्प्लॉय, ठीक है। माई एम्प्लॉय क्लास के अंदर मैं एक बनाऊंगा मेथड जिसको मैं बोलूँगा public वॉइड, या मेथड अभी छोड़ो, मैं यहाँ पर एक इंट आईडी बनाऊंगा और एक स्ट्रिंग नेम बनाऊंगा, ठीक है। पहले जब मैंने आप लोगों को इंट आईडी और स्ट्रिंग नेम बना के बताया था, तब मैंने यहाँ पर कुछ public private protected वगैरह कुछ नहीं लिखा था। ये public private protected होते क्या हैं? ये access modifiers होते हैं, और access modifiers स्पेसिफाई करते हैं where a property और मेथड is accessible. अब where the property और मेथड is accessible का मतलब ये हुआ कि अगर आप लोग इनहेरिटेंस कर रहे हो या फिर अगर आप लोग किसी दूसरी क्लास से इस क्लास की प्रॉपर्टी को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो, तो क्या आप कर सकते हो डायरेक्टली या नहीं कर सकते। ये मतलब होता है private, default, protected, public access modifiers का। हम चारों को देखेंगे, लेकिन अभी आप लोग सिर्फ private पर गौर करो। इन तीनों को हम लोग जल्दी देखेंगे। public वैसे हमने यूज़ करके देख लिया है, बट अभी के लिए आप बस private access modifiers पर ध्यान लगाओ, और private के एग्जाम्पल से आप लोगों को बता दूंगा मैं कि क्या होते हैं access modifiers. मैंने यहाँ पर इंट आईडी लिखा, स्ट्रिंग नेम लिखा, यहाँ पर मैं लिखूंगा हैरी इज इक्वल टू, और यहाँ पर मैं लिखूंगा न्यू एम्प्लॉय, ठीक है। In fact employee Harry is equal to new employee लिखूंगा, और एम्प्लॉय भी नहीं, माई एम्प्लॉय, ठीक है। एम्प्लॉय क्लास इसी पैकेज में मैंने कहीं और बना रखी है, इसलिए मैं एम्प्लॉय क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बनाऊंगा। मैं employee Harry is equal to new my employee करके ऐसे बना दूंगा, ठीक है। ये करने के बाद मैं लिखूंगा Harry dot I D is equal to forty five, Harry dot name is equal to CodeWithHarry, ठीक है। मैंने एक स्ट्रिंग डाल दी यहाँ पर। इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूँ तो कुछ नहीं होगा, कोई एरर नहीं आएगा, ठीक है। देखो बिल्कुल सही सही ये प्रोग्राम मेरा, it went through. But अगर, अगर मान लो मैं कुछ ऐसा करता हूँ कि मैं इसको ज़रा जूम आउट करता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर private लिख दूँ, ठीक है, private int ID, private string name. तो आप लाइन नंबर 10 और 11 में देखो कि एक रेड कलर की लाइन आ गई है, यानी कि कुछ ऐसा आप लोगों को बताया जा रहा है कि ये जो कर रहे हो आप सही नहीं कर रहे हो। तो आईडी और नेम जो है आप इस तरह से डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। Harry dot I D is equal to forty five, Harry dot name is equal to CodeWithHarry, directly आप एक्सेस नहीं कर सकते। अब जब एक्सेस ही नहीं कर सकते तो इसको बनाया क्यों गया? अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आईडी और स्ट्रिंग नेम के अंदर हमने कुछ ना कुछ डालने के लिए ही इन वेरिएबल्स को बनाया है ना, इन प्रॉपर्टीज़ को, तो ये एक्सेसिबल ही नहीं है, तब हम क्या कर लेंगे? तो मैं आपको बताता हूँ कि इनको एक्सेस किया जा सकता है लेकिन मेथड्स के द्वारा, और मेथड्स के द्वारा इनको आप लोग एक्सेस करके डेटा हाइडिंग को इम्प्लीमेंट करोगे। इस बात का क्या मतलब हुआ? आप हमेशा नहीं चाहोगे कि जो आपके क्लास के प्रॉपर्टीज़ वगैरह हैं उनको डायरेक्टली कोई भी आकर एडिट कर दे, इसलिए आप लोग private access modifier का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। तो किस तरह से आईडी और नेम सेट करना है, हम बनाएंगे getters एंड setters. अभी मैंने सिर्फ private आपको बताया है, default protected public नहीं बताया है। private करने के लिए किसी भी प्रॉपर्टी या मेथड को आप private कीवर्ड का यूज़ करते हो। default करने के लिए आप लोगों को कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। protected के लिए protected कीवर्ड है, public के लिए public कीवर्ड है। default का मतलब यह है कि कुछ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अभी क्या करेंगे, दो मेथड्स बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा public void set name, और सेट नेम एक स्ट्रिंग लेगा, स्ट्रिंग एन, ठीक है। और मैं करूँगा क्या कि ये जो स्ट्रिंग है, सॉरी ये जो मेथड है सेट नेम, इसके अंदर मैं लिखूंगा name is equal to N, ठीक है। तो मैंने नेम को सेट कर दिया। इसके बाद मैं public int get ID बनाऊंगा एक मेथड। ये क्या करेगा मुझे, ये मुझे आईडी दे देगा। कैसे देगा आईडी? रिटर्न आईडी करके, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, सेटर बना दिया इसका और एक गेटर भी बना देता हूँ। तो अगर मैं गेट नेम लिखूंगा तो मैं एक स्ट्रिंग को रिटर्न करूंगा कुछ इस प्रकार से। तो मैं सिंपली यहाँ पर रिटर्न नेम कर दूंगा, ठीक है। तो इस क्लास के अंदर मैंने कौन-कौन से मेथड्स बनाए, ये मेथड्स बना दिए जी मैंने। गेट नेम बना दिया, सेट नेम बना दिया, गेट आईडी बना दिया, एक, एक सेट आईडी भी बना देता हूँ। सेट आईडी क्या करेगी, एक इंट लेगी और आईडी इज इक्वल टू ये इंट कर देगी। जो भी इंटीजर है मैंने आई लिया है तो ये ID is equal to I हो जाएगा यहाँ पर। तो हमने एक सेट आईडी बना लिया है और ये कुछ रिटर्न नहीं करेगा, जो सेटर है वो रिटर्न नहीं करेगा कुछ, गेटर रिटर्न करेगा। क्योंकि गेटर क्या कर रहा है, गेटर का काम ही ये है कि वो रिटर्न करे। अब अगर आप लोगों को इस चीज़ से कंफ्यूज कर दिया है तो जल्दी से सारा कंफ्यूजन हटाने के लिए मैं आप लोगों को ये जो लाइंस एरर थ्रो करेंगी उनको मैं हटा देता हूँ। इनफैक्ट मैं लिखूँगा throws an error due to, क्यों एरर थ्रो करेंगी ये, due to private access modifier. आपने private access modifier लगाया है जिसकी वजह से ये आपको एरर थ्रो करके देगी, ठीक है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो ये तो थ्रो करेगी एरर private access modifier की वजह से, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे हैरी डॉट सेट नेम और CodeWithHarry, ठीक है। ये करने से क्या होगा, ये करने से हम लोग आ, अगर साउट करेंगे हैरी डॉट गेट नेम तो इस तरह से ये हमको आ, मिल गया, ठीक है, CodeWithHarry. तो यहाँ पर हमको ये वाली लाइन जैसे ही हमने लिखी तो गेट नेम ने हमको रिटर्न कर दिया CodeWithHarry, और हमने जैसे ही इसको system dot out dot print L N किया वैसे ही CodeWithHarry स्क्रीन पर प्रिंट हो गया। अगर आप लोग कंफ्यूज हो गए बाय एनी चांस तो मैं एक बार और आप लोगों को पूरा फ्लो बता दूं। हमने private बना दिया था अपनी इंट आईडी और स्ट्रिंग नेम को, जिसकी वजह से हम लोगों को गेटर और सेटर बनाने पड़े। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि यार इतना सर्कस हमने किया ही क्यों, डायरेक्टली हम int I D is equal to something लिख देते, स्ट्रिंग नेम अगर बनाते इसको public, तब हम लोग आराम से इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते थे। तो हमने गेटर सेटर बना के अपनी ज़िंदगी को मुश्किल क्यों बनाया? हमने अपनी ज़िंदगी को मुश्किल नहीं बनाया, इनफैक्ट हमने अपनी ज़िंदगी को आसान बनाया ये सब करके। आसान कैसे बनाया? अगर मान लो कि आप चाहते हो कि किसी का नाम नंबर ना हो तो आप यहाँ पर वैलिडेशन लगा सकते हो। अगर कोई भी सेट नेम लिख रहा है और लिख रहा है 42, किसी का नाम 42 होता है क्या? होता है, वैसे लोग रख सकते हैं अपना नाम 42, बट इन जनरल आपको नहीं मिलेगा। ऐसा होने के कारण आप यहाँ पर वैलिडेशन लगा सकते हो। आप यहाँ पर कुछ ऐसे कह सकते हो कि if name starts with a number it's not a valid name, या if name contains special characters, या फिर डैश डैश। अब एक्सेप्शंस मुझे कमेंट में मत बताने लग जाना, बट मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, कि एलन एलन मस्क के बच्चे का नाम ये है और uh, वो सारी चीज़ें अपनी जगह पर हैं, मैं जस्ट आप लोगों को एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। अब फ़ोन नंबर है, अगर फ़ोन नंबर के अंदर स्पेशल कैरेक्टर नहीं हो सकता, ठीक है, तो अगर स्पेशल कैरेक्टर नहीं हो सकता तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो कोई भी इंसान गलत फ़ोन नंबर सेट करेगा तो आप सेट ही ना करो, उसको एक मैसेज दिखा दो कि जी आपका जो नंबर है जो आप सेट करने की कोशिश कर रहे हो वो सेट नहीं होता। वो कहेगा क्यों नहीं होता, उसको एरर का मैसेज भी दिखा दो कि भाई इसलिए नहीं होता, आपने गलत डाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए गेटर और सेटर हम लोगों को बहुत अच्छे तरह से डेटा हाइडिंग को इम्प्लीमेंट करने में हेल्प करते हैं। और गेटर और सेटर का कॉन्सेप्ट जो है वो एंड्रॉयड डेवलपमेंट में आप लोगों को देखने को मिलेगा, और Java में जब आप एप्लीकेशंस बना रहे हैं वहाँ आपको काफ़ी देखने को मिलेगा, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। मैंने नोट्स में पूरा अच्छे से लिखा हुआ है, access modifiers हम इनहेरिटेंस के बाद एक बार और रिविजिट करने वाले हैं। लेकिन अगर आप लोग ओरेकल की डॉक में जाएं, ओरेकल डॉक्स access modifiers, तो उन्होंने बड़े अच्छे से एक टेबल बना रखी है। देखो और ये टेबल पे मैं आऊँगा बाद में, बट मैं आप लोगों को बस बता रहा हूँ कि यहाँ पर इन्होंने बहुत अच्छे से बताया है कि जो default होता है यानी कि नो मॉडिफायर, इसको पैकेज private भी बोलते हैं, ये default होता है आपका, ठीक है। अगर आपने कुछ नहीं लिखा है तो उसको पैकेज private modifier मिल जाता है। इन सब चीज़ों की बातें अभी आगे करेंगे। अभी हमने सिर्फ private की बात की है, सिर्फ private की, हमने ज़्यादा किसी चीज़ की बात नहीं की है। गेटर और सेटर हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पर मैंने गेट नेम सेट नेम जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखाया, यहाँ पर गेट नेम और सेट नेम आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब ये दिस क्या होता है इसकी बात हम बाद में करेंगे, बट आप directly name is equal to करके भी सेट कर सकते हो और this dot name is equal to करके भी कर सकते हो। तो जहाँ जहाँ मैंने नेम लिखा है आप this dot भी लिख सकते हो। This dot name का मतलब इसी का नेम आप सेट करना चाहते हो। इसको रन करोगे तो ये भी बिल्कुल अच्छे से रन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे हम बात करेंगे, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। तो जस्ट आप कंफ्यूज ना हो तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो लिखा है use these getters and setters from the main method. जो ये जो getters एंड setters मैंने बनाए इनको मेन मेथड से आप लोगों को यूज़ करना है और मैंने वो करके आप लोगों को दिखाई दिया है। तो आप एक काम करो, एक सर्कल के लिए आप गेटर और सेटर लिखो और जो कि क्या करेगा, सर्कल की रेडियस को सेट करेगा, सर्कल के एरिया को सेट करेगा, सर्कल के पैरामीटर को सेट करेगा। और अगर एरिया और पैरामीटर आप गलत सेट कर रहे हो रेडियस के हिसाब से तो आपको वार्निंग देगा। Just just as an exercise आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी एक्सरसाइज है जो कि आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो। उसी के साथ साथ I hope ये माई एम्प्लॉय वाली क्लास जो मैंने बनाई गेटर और सेटर के साथ, ये आपको समझ में आ गई। मैंने यहाँ पर आईडी सेट नहीं करी, इसका मतलब ये नहीं है कि आप आईडी सेट नहीं कर सकते, आप बिल्कुल आईडी सेट कर सकते हो। अगर मैं एस I D लिखूंगा सेट आईडी कंप्लीट हो जाएगी ये, और मैं उसके बाद यहाँ पर मान लो 234 ऐसे लिख देता हूँ और गेट नेम की जगह अगर मैं गेट आईडी लिख देता हूँ और इसको रन करता हूँ तो नेम और आईडी दोनों यहाँ पर प्रिंट हो जाएंगी और सेट भी हो जाएंगी। तो हमेशा हम चाहेंगे कि हम मेथड्स का प्रयोग करें। हम Object Oriented Programming में क्या करते हैं, मैंने जैसे कि आप लोगों को पहले भी बताया था कि Object Oriented Programming में हम रियल वर्ल्ड सिस्टम्स को रियल वर्ल्ड से, जब जो रियल वर्ल्ड सिस्टम है उस पर तो आपको कोडिंग करनी पड़ेगी, C, C plus plus, Java, Python, किसी ना किसी लैंग्वेज का यूज़ करना पड़ेगा। तो अगर आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन का यूज़ करते हो तो आपको बिल्कुल उस तरह से इंस्ट्रक्शंस देखने को मिलते हैं जैसे कि इंसान एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहा है। इनफैक्ट एग्जैक्टली नहीं but very closely. For example इसका नेम सेट कर दो, आप कहते हो ना वो उठा दो, उठ जाओ यहाँ से, वहाँ चले जाओ, तो इस तरह से आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हो। हैरी से कह रहे हो सेट करो नेम अपना ये, फिर आप कह रहे हो प्रिंट कर दो हैरी का जो नेम है वो, फिर हैरी की आईडी सेट आईडी 234, आप सेट कर दो आईडी 234 इस ऑब्जेक्ट की, तो ऑब्जेक्ट पे आप लोग मेथड्स रन कर रहे हो। तो ये है Object Oriented Programming, real world से आपका जो कोड है उसको, उसकी नज़दीकियों को बढ़ा देता है, कुछ ऐसे समझ लो इसको, ठीक है। सो I hope कि ये चीज़ क्लियर है सबको। अगर आपने playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो ज़रूर करना, Java tutorial for beginners की playlist. उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक ज़रूर करना, दिल से मुझे खुशी मिलती है जब आप वीडियो लाइक करते हो तो। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.